हे गाइस, तो अगर आप भी यूज़ करते हो Samsung Galaxy F23 5G का डिवाइस और आप लोग इंतज़ार में हो कि क्या हमारे स्मार्टफोन के अंदर one six point O with Android 14 की अपडेट मिलेगी और अपडेट देखने के लिए मिलती है, तो फाइनली अपडेट जो है वो कब तक रिलीज़ किया जा सकता है, तो सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर आप लोगों को देने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा F twenty three five G के अपडेट सिनेरियो के बारे में। तो जैसा कि हमें पता है कि ये स्मार्टफोन इंट्रोड्यूस किया गया था मार्च 2022 में और guys out of the box हमें Android 12 with one A four point one जो है वो देखने के लिए मिली थी। वहीं पे इस स्मार्टफोन के अंदर फर्स्ट मेजर ओएस अपडेट जो रिलीज़ किया गया था वो guys Android 13 with one A five point one जो है वो देखने के लिए मिल चुकी है और करेंटली यही अपडेट जो है वो हमारे स्मार्टफोन के अंदर रन भी कर रही है, जिसमें हमें काफ़ी सारे मेजर मेजर से फीचर्स जो है वो देखने के लिए मिल जाती है। काफ़ी कूल कूल सी फीचर्स samsung ने जो है वो वन ई फाइव पॉइंट वन के अंदर प्रोवाइड कराई है। बाकी हम बात करें Android 14 with one E six point O update के बारे में, तो यार आप लोगों के स्मार्टफोन के अंदर वन ई सिक्स पॉइंट ओ की अपडेट जो है ना वो देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि अभी तक एफ ट्वेंटी थ्री डिवाइस के अंदर सिर्फ एक मेजर ओएस अपडेट जो है वो देखने के लिए मिला है और सेकेंड मेजर ओएस अपडेट जो होने वाला है वो यहाँ पे one A six point O with Android 14 की अपडेट होने वाला है। तो आप लोगों के स्मार्टफोन के अंदर कंफर्म अपडेट मिलने वाली है। बाकी यहाँ पे samsung ने अपने फ्लैगशिप स्मार्टफोन के ऊपर टेस्टिंग भी ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है, स्टेबल अपडेट की टेस्टिंग। वैसे अगर हम बात करें कि हमारे स्मार्टफोन के अंदर यानी कि F twenty three five G के अंदर फाइनली वन ए सिक्स पॉइंट ओ की स्टेबल अपडेट कब तक मिल सकती है, तो देखो यार यहाँ पे तो अभी तक कोई भी कंफर्म डेट नहीं आया, बट अगर एक्सपेक्टेड डेट के बारे में बात करें तो आप लोगों के स्मार्टफोन के अंदर अपडेट जो है ना वो नवंबर मंथ से लेकर दिसंबर मंथ तक फाइनली देखने के लिए मिल सकती है। अब देखते हैं यहाँ पे samsung वाले क्या करते हैं। वैसे यहाँ पे कुछ और भी इंफॉर्मेशन निकल के आती तो ऑब्वियसली मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस जरूर कर लेना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।